गाइस मेरा बताया हुआ सिरफ ये 10 रुपे का एक गिलास रोजाना सुभाउट कर खाली पेट पीलीजे आपके पेट की चर्वी बिल्कुल गायब हो जाएगी आपका चाहे लोवर बेली है या अपर बेली है या आपके शरीर में जहां भी फैट है अगर आपका ब्रा फैट उनका फैट बहुत जाएगा लेकिन इसको आपको लेना है लगातार एक महीना अगर आपको मैं खुद अपने मुझसे बोल रही हुआ थो तो डिफिनेटेज एक महीने में ही रिजल्ट मिलेगा । आप सोचेंगे की फंद्रा दयं हमीलु उसके बाद कि करने लग जाओं बहुत थारे लोग remedy तो try करते हैं, लेकिन regular नहीं होते हैं, देखे, जैसे सांस लेना जरूरी है, खाना खाना जरूरी है, बॉड़ी के लिए पानी पीना जरूरी है, आप ऐसा कर सकते हैं कि एक दिन पानी ना पी दो दिन बात पी लें, तो वैसे जब आपको कोई चीज बता कि हाँ, आपने day 1, day 2, day 3, आपने regular पीया है, और समें टिकमा करते रो, जब आप किसी चीज में अपना नियम बना लेंगे, तो definitely आपको वो चीज रिजर्ट देगी ही देगी, मैं इतने बड़े प्लाटफॉर्म पे, इतनी बड़ी फामिली मेरी हो चुकी, अगर मैं आप कोई चीज शेर करी हूँ, तो definitely मैं इस पर damn sure होँगी, कि मेरी फामिली अगर इसको पेगी, तो रिजल्ट मिलेगा ही मिलेगा, तो मैं इस ट्रस को ब्रेक नहीं कर सकती, तो मेरी बहुत चालेंजिंग हो जाता है, इस प्लाटफॉर्म पे कोई भी रेमिडी बताना, जब त आपके हटियों की कमजोरी है, आपकी आखे जो बहुत जादा वीक हो चुकी है, उसे धुनला दिखता है, या आखों में से पानी बहुत जादा आने लगा है, आखों में थकान रहती है, या आपके बाल जढने लगे है, या आपकी स्किन समय से पहले बूरी हो रही है, तो तो ये सारी परिशानियों को भी वो जड़ से ख़तम करेगा, तो सोचिए कितना जादा एफेक्टिव याज का मेरा रेमेडी, तस रुपे में आपको हर चीज मिल रही है, आपके शरीर का प्रॉपर डिटॉक्सिफिकेशन भी होगा, आपके शरीर अंदर से क्लिंज भी होगा, और आपके शरीर में ऐसे ऐसे चेंजिस भी आएंगे, आपके स्किन पे बहुत अच्छा निखार आने लगेगा उसको पीने के बाद में, तो चलिए जानते हैं, लेकिन उससे पेले, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं, घे को अच्छे से धोने के बाद चील लेना है, चिनने के बाद के चोटे-चोटे टुकडे आपने ग्राइंडर में डाल देने हैं, बीट रूट को आपको चिल कर ग्राइंडर में डाल देना है, दो टमाटर को आपको अच्छे से धोने के बाद काट कर ग्राइंडर में डाल देना है इसके साथ आपने क्या करना है जिंजर को आपने अच्छे से धो कर उसको कदुकस करके आपने बीच में आड़ कर देना है साथ में पुदीने के पतियां डालनी है और थोड़ा सा पानी डालकर आपको इसको अच्छे से एक प्रॉपर स्मूधी बना लेनी है ठीक है अब आपकी स्मूधी बनकर तयार हो चुकी है इस स्मूधी में आप डालेंगे थोड़ा सा रॉक सॉल्ट टेस्ट के लिए या फिर आप डाल सेकते हैं चाट मसाला अब इस स्मूधी को आपने रोजाना एम्टी स्टमक यानि खाली पेट आपको इसको पीना है अगर आप इसको लगातार पीते हैं तो मैं आपको चालेंज करती हूँ कि इस remedy को पीने से पहले अपना हुमोगलोबिन, अपने जोडों का दर्थ और अपने फेस की जो रंगत है वो ज़रूर नोटिस कर लेना अगर आप ये सारे चीजे अपने बेली फैट के साथ नोटिस कर लेंगे तो आपको दिखेगा एक महीने बाद, क्या दिखेगा वो सुनते चाहिए, आपका बेली फैट बहुत जादा रिड्यूस हो चुका होगा, कम से कम आपके बेली फैट में 2-3 इंचिस लूज हो चुके हरना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, हमें पानी भी हमारे शरीर को फुला देता है, तो ये आपके उस चीज में यानि थारेड में या PCOS, PCOD में हेल्प करेगा, आपके बिली फैट को रिड्यूस करने में, या आपके बॉड़ी में जहां भी फैट है इसको रिड्यूस करन कि आपके ओपर इसका क्या रिजल्ट रहा क्योंकि गिया जो होता है वेट लॉस के लिए बहुत इफेक्टिव है वेट लॉस के साथ मेने आपकी स्किन का ध्यान रखते हूँ इसमें टमार्टर और बीट्रूट एट कर रहा है जो हमारी बॉड़ी में हुमोगलोबिन को बढ बिमारी है तो आप इसको ले सकते हैं अपने बच्चों को भी यह दे और फिर देखें उनका दिमाग उनकी स्किन उनका बॉड़ी कितना अच्छा ग्रोव करेगा तो ऐसी कुछ नहीं और बहतरीन देखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में और टेकिर एंट यह दूड़ी